लो गाइस गूर्णिंग मेरा न्यू व्लोग में आफसे लोकों का स्वागत है व्लोग पर बने रहेगा न्यू व्लोग में आगे आगे चलते हैं दिखाते हैं इधर का सीन और ब्लोग को लाइक किजेगा गाई कि लोग का धान कि इस प्रकार से हुआ है और चारों और प्रहरा भरा सीन देखने को मिल रहे हैं और इधर एक छोटा सा बस्ती है देख सकते हैं छोटे-छोटे घर बना हुआ है कपरा का देख सकते हैं इधर इंडर का जोगां है इधर का रोड साइक की अवर आ चुका हूँ और अब इम लोग भी बन दिक बर जाएंगे तो वीडियो को बने रहे हैं यह देखे गाईस इतना प्यारा और अच्छा सीन है अब इभन दिक यह चार है और गाड़ी का बंद कर दिया हूँ क्योंक अखाले निर्क पगड़ा होती जा करते जा रहा हूँ यह देखिए लाइफ का लाइफ आने वगेरा ला रहे हैं यह देखे शटा शटा गहर बना हुआ है तो मैं अकिला हूँ तीब नदी गाउप जस्ट बगल में ही है और इधर तूरिया बहुत की अच्छा और पुप् अबने इसके हों आदेजिए यह रहा है या विर्क झालता देखी दर इसी खहाब number कांदा ड्सक्राइब करते के सब्सक्राइब कि यह देखिए कितना संदर है और बाई कुख्रा क्या है यहां पफूलिया बनने वाला था मगर नहीं बना दूसरे साइड बोग्या का निच्वर बना हुआ है तो गाइस चलिए इसर से अपकी जाते टाइम रोड के जो बगल में घर वगेरा है चोटे-चोटे-चोटे-चो गाउं का इसको मैं वीडियो में कवर करूंगा तो वीडियो पर बनने रहिए और देखते जाहिए आगी सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक दी कीजिएगा इस गाउं का सिन्पी इस परकार से है अपोड के जस्ट बगल-बगल में घर बनाया हुआ हुआ ह परका और मैं वीडियो मतलब गाड़ी चलाते टाइम गाड़ी गाड़ी चलाते वे वीडियो रिकॉट करता ना तो आदमी लोग देखते तो क्या हो गया पागल हो गया है इस परकार से बोलते और मैं आगी से ही सूट कर रहा हूं खड़े होके यहां एक छोटा से स्कुल बस बंद पड़ा हुआ है यह कुछ कारण से और तुछ आगे मैं वीडियो बना रहा हूं कुछ आगे आके और इधर देखिए गाउं का टासफर्मा और हम लोग का गाउं बहुत ही बड़ा है गाव इस इधर तो पुरा बस्ती ही बस्ती है बट वीडियो नहीं बनाया हू हूं धवरा सांड सेर करके है और इधर देखिए आगे में एक बनमाली चोक है यह सईध हो गए है और इधर भी घर वगे रहा है इस इधर चोटे-चोटे घर होगे रहा है बस्ती केंडू तो ली बोलते हैं इधर चोटा-चोटा घर इधर गाउं में किस परकार से घर रहत है और इधर भी देखिए और इधर अधर का घर बहुत त्यारा और अच्छा लगत है रहाने हमें गर्मी का हिसास नहीं होता पुरा अच्छा लगता खान लिठान